जुरासिक प्लैनेट में आपका स्वागत है इस ब्रह्मान के सबसे प्यारे और डरामने डाइनसौर का घर बिस मॉली जो दुनिया की सबसे जानदार और आखरी डोडो पक्षी है वो अपने घर का रास्ता भूल गई है शुक्र है उसकी बेस्टी एक टेरा देक्टायल मेबल उसे घर पहुँचने में मदद करने वाली है उनकी ये खोज कहां तक जारी रहेगी क्या दोनों वापस घर पहुँच पाएंगी इस जुरासिक प्लैनेट में एक और अडविंचर शुरू होने वाला है क्या तुम इस जगा को जानती हो वाली अम उठी भर भी नहीं मेबल ये कोई ताजुप की बात निये कि ये जगा को अंजान दुनिया की रूप में जाना चाहता है यहां पूरी दुनिया से दूर क्या कर रही हों तुम तो मुझे जानती हो हमेशा मस्तिया और रोमाश की दलाश में रहती हूं शायद मुझे वो अखंड पत्थर के यहां का मोड़ नहीं लेना चाहिए था ये अखंदू पत्थर क्या है? वो बास्तों में पत्थर है जो रिखता ही नदी के यहाँ है अच्छा ऐसा है? हाँ, क्यूँ? मुझे तो पता ही नहीं था कि लान्बाक हो सकता है मुझे बस इतना ही पता था कि वहां अच्छी मचलिया मिलती है मुझे लगता है कि वो दोनों भी वहा हूंगे मुझे लगता है कि हम गुर्गुर्पूम रहे हैं हमें पश्चिम की तरफ जाना चाहिए पर पता कैसे चलेगा पश्चिम कौन सा है यह तो आसान है हमें बस सूरज को फॉलो करना है जब तक यह हमारे सामने है नहीं हम नहीं चाहते कि सूरज की इस दिशा में जा रहा है पुरी दुनिया में तुम स्मार्ट हो और मेरी सब सी अच्छे दोस्तों अच्छा अगर मैं कहूं तुम मुझे चॉकलेट डोनट देने वाली हो तो भी ठीक है इस बात पर निर्भर करता है कि ओकी ने अभी तक पहिया का अविशकार किया है या नहीं तुम चॉकुनी डोनट नहीं खाओगी ना मुझे परवा नहीं कि डोनट के साकार का है जब तक कि वो चॉकलेट का हो मैं नहीं जानती कि दुम इतनी पतली कैसे हो मेब मैं अच्छा खाना खाती हूं और भर पूर एक्सराइज करती हूं जितना देर तुम करो उतना ही तुमें फाइदा होगा अच्छा ठीक है तुमें कुछ महसूस हुआ क्या महसूस क्या वो गरगरा हाट मैं एक सीदर से ज्यादा फ्लाइर हूँ ऐसा लगता है कि कुछ पढ़ाने वाला है स्नाल अला टाइड़न दूसरी ओर अंजान दुनिया की तरफ एक जगह है जिसे बैरन लैंड्स की नाम से जाना जाता है यही पर स्नाल जुरैसिक प्लानेट का सबसे शातिर टीरेक्स और टाइरॉन दो एलसोरस जो स्नाल का बेवकूफ दोस्त है रहते हैं मैं तुम्हें बताता हूँ टाइरॉन मिस मॉली के निशान कर्म है और कर्म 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 है हाँ, हम हैं, हम उसे जरूर पकड़ेंगे, हाँ, हमें यकीन है, तुम कुछ भी ट्रैक कर सकते हो सनाल, तुम एक कुछल मास्टर ट्रैकर की तरह हो, जिसने आदमी को भी ट्रैक किया, हाँ, ठीक कह रहे हो, सनाल, क्या, हम मिस मॉली को क्यो ट्रैक कर रहे हैं, क्योंकि वो आरे अकलमन दोस्त, मैं उसे पालना चाहता हूँ, सोचो, मैं प्राकर्मी स्नावल, आखरी डोडो पक्षी का माले, यह अमीर होने जैसा है, किसी कंपली के माली होने जैसा, जो अंतरिक्ष में रॉकेट शूट करते है, अब मैं समझ गया, रॉकेट क्या है, यह कै, ओ, वो द इसली मेबल के साथ है, अगर उने पकड़लो तो उसे रख सकता हूँ, कोई बात नहीं, वो वक्त बहुत कम है, चलो, पकड़म पकड़ी शुरू हो चुकी है, जो रैसे ग्रह के सबसे बड़े बदमाश, माली और मेबल का गहरे जंगल में पीछा कर रहे हैं, क्या हमारे ही जंगल उन्हें पैंजियां की गुफाओं की तरफ ले आया, बाल बाल बच गए, तुम मुझे बता रही हो, मैंने लगबग दो बंग खो दिये, पर अब हम कहा है, मैं इस जगह को अच्छी तरह जानती हूँ, ये पैंजिया है, बुद्धिमान टाइसर अटैप का घर, ट वो शाकाहरी है, इसका मतलब है कि वो केवल बहुत है खाते है, तो डरने की ज़ुरत नहीं, मेरा वक्त तो बहुत बुरा है, उपर से स्नाल और उसके दोस्त मेरे पंख तोड़ने की कोशिश करते हैं, ए देखो, करीमा, तैसरा टॉप्स, वो कमाल है, तुम उसे पसंद कर होगी, हेलो मीबल, आप यहां बाहर क्या कर रहे हो, हाई करीमा, यह मेरी दोस्त मॉली यहां खो गई है, और मैं उसे घर ढूरने में मदब कर रही हूँ, हाई करीमा, आप से मिलकर खुशी हुई, वाउ, मुझे तुम्हारा ताच पसंद आया, ओ हाँ, शुक्रिया बेटा जब मैं तुम्हारी उम्र की थी, तब बस इतनों सदा, हाई, तुम दोनों ऐसे भाग रहे हो, जैसे कोई पीछा कर रहा हो, क्या तुम ठीक हो, ठीक है, उनमें से एक लाल है, हाई, हाई, हम बस अभी सनाल और टायरॉन से बचकर भाग आए है, ओ नहीं, वो दोनों पुली के लिए वग्द भी नहीं था, मैं आपको जरा भी दूश नहीं दे रही, मुझे उन बड़ी मतलबियों पर शक है, पुचानते हैं कि वो क्या चाहते हैं, वो हम तक नहीं पहुच पाएंगे, शायद वो इसलिए, क्योंकि उनके चोटे-चोटे हाथ है, कितनी देर तक उन दुरूस्त हो गई हूँ, हाँ, ये डाइनोमाइट एक ससाइस है, देखना मैंने क्या कहा, डाइनोमाइट, पागल कही कि, मैं कमेडियन बनने के लिए ट्रेनिंग ले रही हूँ, बोरी पागल हो मैंस, क्या आप इसे कभी कोई गुफा में जोटे लड़के ओकी से मिले, म वो है, क्या तुम जानती हो कि वो यहां कैसे आया, मैंने उसे कभी नहीं पूछा, प्लीज हमें बताओ करीमा, बेचारा छोटा सा बच्चा, गलती से अपनी कभीले से पीछे छूट गया, ओ, नहीं, एक दिन, मैं और मेरा मेटा कोना, हम खाने के लिए सबजियां ढून र नहीं, खुस्से में आई हुई पांच जितियों का जुण, वो छोटे खुद जूसने में शातिर है, ओ, फिन निश्चित है, आरे, नहीं, फिर से नहीं, रुको, मुझे लगता है कि मुझे मिल गया, हाकरी गैस, स्नार और टाइरान, ओ, तिंग दिंग दिंग, हमारे पास कुछ और काम नहीं है, आसपास के लोगों का पीछा करने के अलावा, मुझे नहीं लगता, वैसे भी मैंने कुना को सिखा है, हमेशा खुद के लिए खड़ी रहने के लिए, खास तोर से जब धंकियों से निबटने का वक्त आता है, जब हमने उन दोनों को गरीब उकी का पीछा करते हुए देखा, तब हम उन दोनों पर कूद गए, स्दार और टायरोन हमसे डर गए, आपने अच्छा किया, ठेक है, उसी वक्त से ओकी हमारे परिवार का हिस्सा बन गया, आप जानते हैं मुझे क्या अच्छा लगा, क्या मॉली, आपने ओकी को अपने परिवार का हिस्सा बनाया, ये बहुत अच्छी बात है, धन्यवाद मॉली, ऐसा कहने के लिए शुक्रिया, ओकी मेरे लिए मेरे बेटी जैसा है, और कोना के लिए एक छोटे भाई जैसा, तेरे जान बुझ कर छोटा कहा, आप तूचेंगे कि स्नॉल और टायरोन ने अभी तक उनक कि नहीं, सरूर एक ना एक दिन, जल्दी उन्हें पता चलेगा कि प्यार नफ्र से कई गुना अधिक अच्छा है, ऐसा कोई रास्ता है, जिससे स्नॉल और टायरोन अपना सबग जल्दी से सीख पाएंगे, कि मेरे पैरब बहुत धक चुके हैं भाग भाग के, तुम्हें पता है क्या, तुम्हारी किसमस शायद अच्छी है, ऐसा कैसे करी मा, मैंने कोना और ओकी को आज सुबब बात करती हुए सुना, ओकी ने अपने कबीले में वीरों के बारे में पढ़ा था, जिसे शायद कुछ बड़ी परवत का एक जादूई पन्ना कहते हैं, ये ज़रू है कि हम उचे परवत के उस जादूई पन्ने के साथ इच्छा प्रकट कर सकते हैं कि स्नाल और टायरों खड़ूस बुड़े की तरह बनना छोड़ते हैं, कुछ ऐसा ही समझो, हाँ, हमें ओकी और कोना का जादूई पन्ना ढूनने में मदद करनी चाहिए, इससे हम सब की ज जल्दी करोगे, तो शायद तुम उन्हें पकड़ोगे, हैंक्स करीमा, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा, हाँ, फिर से धन्यवाद मेंस के, संभल कर जाना बच्छो, और अगर तुम्हें वहाँ कोना मिले, तो उसे बोलना कि मूली के पत्ते ना लाना भूले, मैं डिन काल और टायरोन को दोस्त बनने में, बहुत अच्छे दोस्त बनने में मदद कर सकते हैं, मैं कह रहा हुना कोना, हम बिलकुल सई रास्ते पर हैं, और वो रास्ता किस तरफ है, मुझे पता नहीं चल रहा, सामने की तरफ, और तुम मुझे जानते हो छोटे मिया, मैं इस वेंचर होगा वो कैसे क्योंकि अगर हम जादुरी परना हासिल कर लेंगे तो स्नार्ड और टाहिडन आसपास के सभी लोगों का पीछा करना बंद करतेंगे वो इसे मुझे बिल्कुल ढर नहीं लगता बिल्कुल भी नहीं बेशक वो तुम्हें नहीं दराते हैं क्योंकि तुम्हारे सर पें दो मोटे मोटे सीं और एक चोज भी है तुम अपनी पूरी तरह से रक्षा कर सकते हों और मेरे पास तो स्रिफ एक लंगोट ही है तुम्हारे पास मैं और मेरी मा है तुम्हारा खयाल रखने के लिए समझे यकीन मानो मैं जानता हूँ मैं कितना लखी हूँ बस दिकत यह है कि सनाड और टारन तभी मुझे ढूंटे हैं जब मैं अकेला होता हूँ चिपकू कही के देखो अगर हमें जादूई पन्ना मिल गया तो सब ठीक हो जाएगा तुम जानते हो न इसलिए मेरे लिए इतना महत्वपूर्ण है शायद हम उनके बुली करने का अंत करतेंगे और शायद हम लोग दोस्त भी बन सकते हैं हाँ हेई दोस्तों मेरे दोस्त से मिलो स्नाव हाँ और ये बहुत ही शानदार है मैं क्या कहना चाता हूँ तुम जानते हो हाँ मैं तो बस मजाग कर रहा था तुम्हें जादूई पन्नी के बारे में कैसे बता मेरे कभीले के लोग जलते हुई आग के सामने कहानिया बताते थे वो कहते थे वो जादू का पन्ना नवदिप असूर के द्वारा बनाया गया था सबसे लंबे नाम लेने के लिए तुम्हें पुरुषकार दिया जाता है सही कहाना सुनो जादूई पन्ना नवदिप असूर का सबसे बड़ा ख़जान था उस असूर के मरने के बाद तुम अगर अगर ढूनते हो तो अपती इच्छा सामने प्रकट कर सकतो जो तुम्हें प्यार और दोसी खोजने में मदद करेगा हाँ, हमें सर्फ उस जादूई पन्ने को ढूनना है और जुरासिक प्लानेट पर शांती और अमन की काम ना करनी है बस इतना ही सही कहाना हाँ, इतना ही, पर एक दिक्कत है ओ, दिक्कत? हमेशा कोई ना कोई दिक्कत होती ही है हां लेकिन यह इतनी बुरी नहीं है जादुही पन्ह से कुछ पाने के लिए तुमको बदले में कुछ देना होगा समझे क्या देना होगा हमें तुम्हारा विश्वास estamos जादुही पन्ह तब ही काम करीगा जब लोग उसके जादु में विश्वास करते हैं क्या यार जब से मेरी मा ने तुम्हें मूली के पराटे खिलाना शुरू किया है तुम ग्यास छोड़ने लगे हो हाँ हाँ मेरे पास है लो अभी तुम्हें सुगाता हूँ हे भगवान सुनो अब मेरे इस वाले शक्ती से तुम बिल्कुल जलना मत मुझे यकीन नहीं हो रहा कि ये तुम थे या फिर एक ज्वाला मुखी की गड़गडा हट ये बहुत ही दराब ना था तुम्हें पता है चलो भी हमें अभी लंबा सफर तै करना है हाँ कम से कम हमारे पास एक गंध होगा हमें मार्ट दर्शन करनी के लिए मेरे पुष्टैनी सुगेंध राशनी को चीरते हुए आगे बढ़ेगी गंध से राशनी को चीरना अच्छा नहीं होगा पहले खुदी रक्षा करना जरूरी है एक तरफ ओकी और कोना जादूई पन्ने को ढूणने के लिए आगे बढ़ रहे है मौली और मेबल उनका करीब से पीछा कर रहे है तब ही अचानक उनकी मुलाकात उनके एक पुराने मित्र विलो जो एक बुद्धिमान एंकिलोसौरस है उससे होती है क्या तुम्हें सच में लगता है कि ये जादूई पन्ना काम करेगा मैं नहीं जानती क्या तुम वो कहावत जानती हो कुछ भी नहीं हुआ कुछ हासिल नहीं हुआ हाँ ये मैंने पहले भी सुना है क्या तुम जानती हो कि मैं हमेशा क्या सोचती हूँ क्या वो कौन है वो केवल वही कर रहे है जो उनके समझ में आता है ये जीवन में से एक सबसे बड़ा रहस्या है लो बद्धीमान विलो आ गया हाई विलो आप कैसे मिस्टर वाइस सर ओ मॉली हम एक दूसरे को चांटते हैं जब से तुम पहली बार अपने अंडे से बाहर निकले थे तुम मुझे विलो कह सकते हो थांक यू सर विलो विलो सर क काफी अच्छा अच्छा ये बताओ तुम लोग कैसे हो बस वही रोज की बखवास से निपटना स्नाल और टायरं से फिर से एक्टिंग कर रहे हैं हाँ बार बार और बार बार टाइम स्टेन फिर से विलो मेरे पास आपके लिए एक सवाल है बुली लोगों को क्यों दमगा यह सच में कढ़िन सवाल है मौल्स कभी कभी बुली में बुली करते हैं क्योंकि वे दुखी हैं अपनी ही जिन्दगी से लेकिन वह कियों आंदर से बहुत दुखी हैं तो यह दूसरे को भी शायद दुखी करना चाहते हों आप उखोत जांते हो दुख को साथी पसंद है फिर से उनके साथ आज का एजेंडा क्या है हम एक मिशन पर है स्नाल और टाइरन को इतना बुरा होने से रोकने के हाँ करिमा ने हमें बताया कि वो क्यों और गोना लंबे परवत का जादूई पन्ना खोजने के मिशन पर है अगर वो इसे पाते हैं तो वो एक इच्छा मांगने वाले हैं प्यार और दोस्ती के लिए जो स्नाल और टाइरन को बदमाश होने से रोकती हाँ मुझे लगता है कि हो सकता है तो ये मौजुद है आप सब कुछ जानते हैं विलो क्या लंबा बरुवत का जादूई पन्ना ऐसी कोई चीज होती है हाँ जरूर है लेकिन वाँ मुझे नफरत है लेकिन से लेकिन इसे खोजना बहुत ही मुश्किल है बहुत लोगों ने कोशिश की लेकिन सिर्फ कुछ ही सफल हुए हाँ मुझे आशा है क्यों कि और कोन ऐसे डूढ लेंगे अगर नहीं हुआ तो क्या उनसे निपटने का सबसे अच्छा तरीका क्या है विलो नहीं अब कोई सवाल नहीं ये सब इतना मुश्किल भी नहीं है अगर कोई आपको धमकी दे रहा है अपने आप में डटे रहे उनके सामने खड़े हो जाओ यदि आप उन्हें धमकाने देते हैं तो वे हमेशा आपको धमकाने की कोशिश करेंगे इसलिए स्नार और टाइरॉन हमेशा किसी का पिल्चा कर रहे हैं लोग उनके सामने खड़े होने से भी डरते हैं आप और क्या कर सकते हैं विलो? यदि कोई धमकाने वाला परिशान कर रहा है भले ही ये कठिन समय हो शान्त और विनम रहें बुली हमेशा आपको अंदर तक कोसेंगे उन्हें अंदर तक मत आने देना चाहे फिर तुम्हें कोई कुछ भी कहे पर अगर आप डर गए तो क्या करेंगे? क्या होगा अगर धमकाने वाला बहुत ज्यादा करें? उस मामले में हमेशा अपने बड़ों को बताओ जो आपके मा, बाप और भाई हैं उन्हें बताओ कि क्या हो रहा है ताकि तुम अपने आपको सुरक्षित कर लो ये बहुत अच्छी सलहा है हमें चलते रहना चाहिए ताकि हम ओके और कोना के साथ पकड़ने के कोशिश कर सके क्या हम गलत तरीके से काम कर रहे है मुझे तो यही लगता है क्या आप हमें बता सकते हैं विलों? तुम्हें बताने के लिए मेरी जरूरत नहीं है हम नहीं? नहीं, बस अराम से सांस लो सुंगा तुमने? ये, और ये गंदा है वो, ओकी और उसके गंदे कपड़े कुछ ना कुछ काम आएगा धान रखना विलो और सला देने के लिए शुक्रिया शुक्रिया जिसला के लिए गुड लग बच्चों मॉली और मेबल को विश्वास हो गया है कि उन्हें ओकी की गंद मिल गई है और इसलिए अब वो जुरैसी ग्रह की अजीबो गरीब दुनिया में और गहरे जाने के लिए तैयार है लेकिन उन्हें इस बात की कोई खबर नहीं है कि उनका बाला किस से पढ़ने वाला है स्पाय का, जो एक जबरदस जुजारू, युवा, स्टैगोसारूस है तो आज तक हमने स्नाल और टाइरान के द्वारा पीछा किया और अब हम ओकी और कोना का पीछा कर रहे है वो भी कंद के के मदद से जुरैसिक ग्रह पर एक बिलकुल भी सीधा सादा दिन लग रहे है मुझे ए, कम से कम हम इतना तो जानते के हम सही रास्ते पर है किस दिशा में जा रहे हो, कहां जा रहे हो ए, स्पाइकर ओ, हाई, स्पाइकर पुसुर पुसुर चल रही है हम तुमें नहीं बताएंगे क्यों नहीं? क्योंकि हर बार हम तुमें कुछ बताते हैं तो तुम स्नॉल और टायरन को जाके बता देते हो। हर समय नहीं और मैं इसे हमेशा जान बूच कर नहीं करता। कभी-कभी वो मुझे बताने के लिए उकसाया करते हैं इससे पहले कि मुझे कुछ पता हो कि क्या हो रहा है। पिर भी बैठर है कि हम एक बिशब ना कहें। आस करकर जब हम एक महत्वपूर्ण मिशन पर हैं। एक बाटिट मिशन? ओ जलो दोस्तों आप मुझे बताना पड़ेगा। शायद मैं मदद कर सकूँ। ठीक तुम्हें यही कहा था जब हमने पिशली बार आपको सिक्रेट बताया था याद है। जब हमने तुमसे कहा था कि हम हौन सलोन खोलने के लिए जा रहे हैं। ओ फिर से। वो फिर से। अगले ही दिन आपने स्पाइक्स हौन हैवन का सलोन खोला। हाँ, तुमने हमारी आइडिया चुरा ली हमारे नाप के नीचे से। लेकिन पिछले साल ऐसा ही था। पर इसके लिए मैंने तुम्हें कुछ सिंग भी दिये थे। देखो, मैंने किमत चुकाई थी ना, है ना, ठीक है, मुझे माफ करो। आखिरकार, तुमने माफी मांग ली। बहुत अच्छे। माफ करना दोस्तों, कभी-कभी मैं चीजों को लेकर उत्साहित हो जाता हूँ। कुछ भी करने से पहले सोचता ही नहीं। मुझे माफ करूँ। आप क्या सोचते हो, मॉली पॉप। ओ, ठीक है, माफी स्विकार कर ली गई है। ओरे। हाँ, माफ कर दिया, बॉन हैड। धन्यवाद, अब मुझे इस इंपॉर्टेन मिशन के बारे में बताए। ओ, प्लीज। ओके, लेकिन स्नार और टायरां को मत बताना ठीक है। मैं नहीं बताऊंगा। ओकी और कोना को हूँ मिलने की कोशिश कर रहें, ताकि हम उन्हें लंबे परवत का जादुय पन्ना खोजने में मदद कर सकते हैं। वो, वो चीज वास्तोब है। हाँ है, हमने विलो और सब को पूछा। बहुत अच्या, आप सब क्या चाहते हैं। यही किस ना रॉल्टाइरॉन इतने खुदगर्ज होना बन कर दे। यार, ये बहुत अच्छी इच्छा है। क्या वो तुम्हारा भी पीछा करते हैं, स्पाइकर। तब ही जब मैं उन्से कुछ छुपाता हूँ। लेकिन चिंता मत करो, मैं अपना मुँ बंद रखूंगा। अगर वो इच्छा पूरी हो जाती है, तो मैं अब उनसे कोई रिष्टा नहीं रखूंगा। अच्छा, अब मैं थोड़ा बहतर महसूस कर रही हूँ। मैं भी। ठीक है शांत लड़कियों। मुझे निकलना होगा। मुझे स्पाइक के हौन हैवेन में वापस जाना है। कहीं मैं लेट न हो जाओ। आप ऐसा करते हो स्पाइकर। बाद में मिलते हैं। तुम्हारे सफर के लिए गुड़क। मैं अब इंतिजार नहीं कर सकता कि ये कब होगा। इसी धर्मिया जुरैसिक वुड्स में स्नाल और टायरॉन अपनी खुद की एक योजना बना रहे हैं। देखते हैं कि ये दोनों बदमाश मॉली और मेबल पर कैसे कबजा करते हैं। पता लगाने के लिए आए उन्हें देखते हैं। चिंता मत करो स्नाल, हम अभी उन्हें दोनों को पकड़ लेंगे। तुम शर्त लगा सकते हो कि हम करेंगे। मेरे पास एक प्लान है जिससे वो पकड़े जाएंगे। क्या प्लान है स्नाल। ठीक है, तो हम ये करने जा लें। ठीक है। सबसे पहले तुम ओकी और कोन आपके पीशे जाओगे और उनका ध्यान भटकाओगे। लेकिल मैं उनका ध्यान कैसे भटकाओँ। उन्हें अपनी पूछ के साथ रस्सी कूद खेलने के लिए कहे। ठीक है, ये काम करेगा, आगे क्या है। जब तुम लोग खेलने में व्यस्त होगी, तो मैं उन्हें पकड़ने के लिए एक पिंजरा बनाना शुरू करूँगा। बहुत बढ़िया। तुम्हें क्या लगता है इसमें कितना समय लगेगा। कितना समय लगेगा। तुम्हारा मतलब है कि मुझे पिंजरा बनाने में कितना वक्त लगेगा। हाँ। मुझे नहीं पता। शायद लगबग छे घंटे। छे घंटे। यार, तब तक तुम मेरी पूच ही टूट जाएगी। टीम के लिए तु यह करना पड़ेगा। वैसे भी, तुम्हें छिपकली हो। अगर पूच टूट जाती है तो वापस भी आ जाएगी। मुझे नहीं पता यार, कोई आसान तरीका होना चाहिए। तुम अभी पिंजरा बनाना शुरू क्यों नहीं कर देते। इस तरीके से हम उन्हें पकड़ सकते हैं। वाप, मैंने ऐसा क्यों नहीं सोचा। तुम्हारो दिमाग सच में कमाल का है स्नाल। मैं चाहता हूँ कि कभी कभी तुम भी मेरी मदद करो। हर वक्त मुझे, मुझे ही सब कुछ सोचना पड़ता है। सिरियसली यार, तुम्हे भी मेरा साथ देना चाहिए। लेकिन मैं बस सर। हाश, आज के लिए इतना ही काफी है। चलो पिंजरा बनाते हैं। स्नाल और टायरॉन पिंजरा बनाने के लिए लकडिया ढूनने लगते हैं। लेकिन वो नहीं जानते कि वो जहां खड़े हैं। उस मोर के दूसरे तरफ कोन और ओकी है। जब वो मिलेंगे तो क्या होगा। मुझे सच में जंगल से प्यार है ओकी। यहां हमेशा बहुत शानती रहती है। मुझे भी। जानते हो दुक की बात क्या है। कभी कभी हम सब किसी भी काम में इतना बिजी हो जाते हैं। और जीवन में जो चल रहा है उसे भूल जाते हैं। हमें बस चारे और एक नज़र डालके आस पास की सारी सुंदरता देखनी चाहिए। तुमने बिलकुल सही कहा। हमें हमेशा कोशिश करनी चाहिए इस सुंदर जगे की तारीफ करनी के लिए। तुम कभी भी इतना व्यस हो तब एक सेकंड के लिए रुख जाओ और एक सांस लो। सच कहूं तो जब तुम बिजी होते हो तब ही तुमको यह करना चाहिए। एक सेकंड के लिए रुख जाओ और तुमारा दिमाग शांत हो जाएगा। काश मेरी नाक इतनी साफ ना होती। कैसे क्या तुमें अलेजी है। नहीं पूरे टाइम तुमारी सड़ी होई गंद सूंकर मेरी नाक सड़ जाती है। मुझे अफसोस होता है कि भगवान ने पच्छवारा क्यों बनाया। क्यों सही कहाना। सुंदर्टा और सुगंद का आनद लो मेरे दोस्त हवा के सुगंद का। क्या। वहाँ पर देखो। अरे स्नावल और टाइरन है। अब हम क्या करें। जो करना था वही करेंगे, वो ठीक रास्ते में खड़े हैं जिस पहार पर हमें जाना है। ओ, क्या हमें खड़े होकर लड़ना चाहिए। इससे तो वक्त बरबाद हो जाएगा। क्यों। क्योंकि अगर हमें जादुई पर न मिल जाएगा तो हमें कभी भी लड़ने की जरूरत नहीं होगी। हाँ, तुम सही कह रहे हो पर अभी हमें उनका सामना करना होगा। हाँ, हम करते हैं। ओ, ये बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। ऐसा लगता है कि हमें एक शांदार, जबरदस मुकाबला देखने के लिए मिलने वाला है। अगर किसी बात की कमी है तो वो है जंगल के गीत और कुछ संगीत की। यहाँ पर कुछ तो होगा ही जिसका हम पिंजरे के लिए उप्योग कर सकते हैं। इंसानों ने पिंजरा बनाने के लिए धातू की खोज़ी थी। धातू क्या है? खेर जाने दो। मुझे लगता है हमें लकड़े का उप्योग करना चाहें। पर लकड़िया बांधने के लिए और पिंजरा बनाने के लिए हम किसका उप्योग करेंगे। शायद हम इसे एक साथ बान सकते हैं अपनी छोटे हाथों से पिंजरा बनाते बनाते बहुत समय निकल जाएगा रुको, मुझे मिल क्या, हम बेड़ के रसका उप्योग करेंगे तुम पुद्धिमान हो स्नौल मुझे पता है, है ना? हे, वो भयानक गंद क्या है? तुम ही क्या इसी वक्त गयास छोड़नी थी? अब उन्हें पता है कि हम यहाँ हैं उप्स क्या ये, मिस्टर बीग हेट कोना नहीं है? और उसका पदबुदार छोटा दोस्त ओकी? हाँ, ये वकूफ पदबुदार दोस्त, बड़े सिर के साथ हाँ, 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 हास्ट, टाइरोन रुकाँ वैसे तुम दोनों मुझे बताओगे कि यहाँ क्या कर रहे हो हम बस ऐसे जा रहे थे और जाहिर तोर पर गैस भी गुजर रही है हाँ, तुम लोग भाग के शाली हो कि तुम्हारी गैस दूसरी ओर जा रही है हाँ, बड़ फेसर हाँ, तुम उन्हें पताओ स्नार ही दोस्तों, लड़ने की कोई जोरत नहीं है हम अपने रास्ते जा रहे हैं तुम अपने रास्ते जाओ हाँ, मेरा मतलब है हम सब बीजी है जगडे के लिए समय नहीं है ओ, लड़ाई के लिए हमेशा समय होता है यदि तुम लोग आगे जाना चाहते हो तो हमें बाहर करना होगा हाँ, तुम लोगों को नदी बाहर करनी होगी मुझे नहीं पता तुमने अभी क्या कहा टायरोन हाँ, उन्हें बताओ स्नाल ठीक है, अगर आप रास्ते से हटेंगे नहीं हमें बस आप से आगे जाना है बड़ी ही बहादुरी से हमारे हीरोज स्नाल और टायरोन को बेवकूव बना कर वहां से भाग निकलते हैं देखते हैं कि अब वो कितने दूर भाग पाएंगे या फिर जुरासिक ग्रह के सबसे बड़े बदमाशों के शिकार बन कर रह जाएंगे वापस आजाओ सुना नहीं इसने क्या कहा हश डायरोन ओकी तुम्हें पता है ना तुम अपनी गंद से मार सकते हो अब ये समय आ गया है मुली के पराथे की गंद ओकी ने शेर की करश्टी हुई दहार जैसी पाथ छोड़ी जिसके कारण सबकी आँखों में पानी आ गया डाइनोसार के इस दुनिया से लुप्त होने का शायद यही कारण होगा ओकी की बंबारी जैसी पाथ स्नाल और टायरन को राह में ही रोकता है और वो गश्खा कर वहीं पर गिर जाते हैं ए भगवान ओ, एम, जी वो क्या था? किसी तरह का गुपत हथियार स्नाल क्या, क्या हुआ? तुम हरे हो रहे हो मैं हरा हूँ, प्योकुफ कहीं के ओ, हाँ, सौरी क्या हमें उनका पीछा जारी नहीं रखना चाहिए? मुझे लगता है कि अभी के लिए इतना काफी है मैं और ज्यादा गंद परदास नहीं कर पाऊ हाँ, और इसके अलावा हमें अपना सूपर जूपर डोडो पक्षी पकड़ने वाला पिंजरा बनाना है स्नाल और टायरॉन पूरी शिद्दत से उनके पिंजरे के लिए लकडिया ढून रहे हैं तब ही उनकी मुलाकात एक अनपेक्षित महमान से होती है है, मैं अभी भी उसे सूंग सकता हूँ छोटी गुफा में लड़कों की गंद मुझे लगता है कि हमें नहाना चाहिए और फिर फूलों के बेट पर सोना चाहिए मेरी बात याद रखना एक ऐसा जानमर होगा जो इस तरह की बदबु का इस्तेमाल करेगा एक अथियार के रूप में हाँ, ये शायद होगा जो हमारे प्यारे शहर को एक बदबुदार शहर बना देगा हेलो दोस्तो अरे, अरे, स्पाइकर हाओडी पार्टनर तुम दोनों क्या कर रहे हो हम लकड़ी और पीण के रस की तलाश कर रहे है क्या सच में? पर क्यूं? ताकि अंत में हम एक पिंजरा बना पाए उन्नन्ह पीसी पंचियों को पकड़ने के लिए मॉली और मेबल आप उन्हें पकड़ना क्यूं चाहते है? तोकि मॉली ही है दुनिया का आखरी डोडो पक्षी उसे पकड़के मैं बहुत ही मशुहूर हो जाऊंगा इसे मदद मिलेगी स्नाल को प्रभावशाली बनाने में आप किसे प्रभाविक करना चाहते है? कोई भी जो नहीं करता ठीक वैसा ही जैसा मैं उन्हें बताता हूँ यार ये भायानक लगता है कोना औरोकि उस जादोई पन्ने को खोच कर जल्दी शांती और दोस्ती की काम ना करें तुमने क्या कहा स्पाइकर? हाँ तुमने क्या कहा स्पाइकर? एक काम करो तुम ही उसे पूछो स्नाल मैंने अभी वही तो किया कौन मैं? मैंने कुछ नहीं कहा हां, तुमने कुछ तो का, मैंने सुना, उसने सुना, तुमने क्या सुना? मैंने ऋस्पाइकर को कुछ बुदर्बुदाते हुए सुना, एक जदुई पन्ना के बारे में, नहीं, मैंने नहीं किया, मैंने कहा, लड़का sales ले रहा है स्पाइकर, तुम जरूर कुछ जानते हो, है ना? कुछ ऐसा जो तुम हमें नहीं बता रहे हैं हाँ, ये कुछ तो जानता है, बताओ से स्नाल सच में दोस्तों, मैं बस बड़ बड़ा रहा था और तुम क्या बड़ बड़ा रहे थे, एक जादूई पन्ना के बारे में, हे टाइरॉन हाँ स्नाल क्या तुम्हें कुछ पता है कि क्या मिलके एक महान स्टेटस सिंबल बनता है नहीं, लेकिन मुझे यकीन है तुम मुझे पताओगे, हाँ मुझे पताओ स्नाल एक जादूई पन्ना होगा, कल पना करो कि अगर मैं स्नाल, चुरासिकरन का भैंकर टी रैक्स, जिसके पास आखरी दोनों डोड़ो पक्षी और एक जादूई पन्ना हो विशाल का जादूई पन्ना आहा, तुम कुछ जानते हो, अब बता दो स्पाइकर हाँ, चलो बताओ, स्पिलर क्या? हाँ, उसने क्या कहा? ये सिर्फ एक पुरानी कहाने है अरे हाँ, हमें बताओ हाँ, हमें बताओ, है न स्नाल? हश्टैरोन, हाँ ठीक है, ठीक है, एक वीर ने उस जादूई पन्ने को बनाया था यदि आपको ये मिल जाए, तो आप इससे एक इच्छा मांग सकते है रुको जरा, पाउस हो जाओ, तुम कह रहे हो कि मैं आखरी डोडो पक्षी पकड़ सकता हूँ, है न? और जादूई पन्ना प्राप्ट कर सकता हूँ, और सच कहूं तो मेरी यही इच्छा है हाँ, एक एक शा, तुम उस बड़े पत्थर से दिमाग मांग लेना आप तब ही कर सकते हैं, अगर कोना और ओकी को पहले ये ना मिले क्या, कोना और ओकी? तो वो वही जा रहे हैं तो अब बात समझ में आई ये करता है? हाँ, ये करता है मैंने वादा किया था कि मैं नहीं बताऊंगा कब से कम में मेबल और मॉली के रहस्य को छूपाने में काम्याब रहा हाँ, तुम जानते हो टाइरोन हम बस सक्षम हो सकते हैं चार पक्षियों की देख भाल करने के लिए दो पक्षों की अच्छी देख भाल करें और फिर अन्य दो को पकड़ें मतलब कुल चार और एक विशाल पन्ना पत्थ हाँ गनेत तुम उने बताओ अंक गनेत हर कोई मुझ पर पागल होगा चिंता मत करो इस पाइकर जब तक मैं आस पास हूँ मैं ही अकेला डानासोर बनू क्या तुम उसे सुंग रहे हो टायरॉन हां काश ये चला जाता ये पक्का उस बदबुदार ओकी की गंध है बस कहरी सांस लो अच्छे दोस्त वो गंध ही हमें ले जाएगी समस्या के सामाधान के पास तुम महरा मतलब ओकी के बट से है हां और वो हमें ले जाएगा लंब मॉली और मीबल के लिए चीजे और पेचीदा होने वाली है क्योंकि स्नाल और टायरॉन को टॉल माउंटन के जादूई पनने का रह से पता चल चुका है लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है क्योंकि बुराई पर हमेशा अच्छाई की जीत होती है कम से कम हम इतनी उमीद त कि स्पाइकर को ये बताना चाहिए कि हम क्या करने वाले हैं शायद नहीं अगर वो स्नाल और टायरॉन को बताता है तो जब वो पूल आएगा तो हम उसको पार करेंगे मुझे पूल नहीं दिख रहा ऐसा सिर्फ बोलते है पागल हम उनसे नहीं पटलेंगे जब वक्त आए और चीज़े नहीं होती है तो योजना बनानी चाहिए ये बात आपने सच कही आज आज बर मुझे लगता है कि अब तक हमें उनके पास पहुचाना चाहिये को आएज उए की ऐसा ना हूं एक आगे देखो हम पहले से ही कैना के जंगलों में हैं ओ सुन्दर ये तो बहुत अद्भूत है ये है कैना का अद्भूत और विलो भनिय जंगल एक आनदमा एक्षेत्र जहां केवल सबसे शांती प्रिय डाइनोसर रहते हैं और खेलते हैं कोमल प्राणियों से याद आया यहां एक ब्राचो सौरस परिवार भी है पापा डाको मामा सेलमा और बेबी मायलो उनकी लंबी गर्दन के कारण ब्राचो सब कुछ देख पाते हैं और इसलिए उन्हें जुरासिक रह के कई डाइनोग्रिफिक रहस पता हैं देखते हैं कि वो क्या कर रहे है चलो तुम दोनों जल्दी चलो मैं भागने के कुशिश कर रहे हूँ क्या जल्दी है पाप नए फॉन बड़े हूगए है और मैं ये सुनिश्यत करना चाहता हूँ कि हमें मिल जाए इसके पहले फैंग पहुच जाए फैंग कौन है बताओ फैंग पिछले हफते ही यहां आ मैं ये दिन देखूंगी हाँ यह जीब है मुझे घलत मस समझो फैंग एक अद्बूत दोस्त है बस उसे भूख बहुत जादा लगती है बहुत दिन पहले सलात के बारे में उसने सब कुछ खा लिया खाना पर उसने वाला बास भी कोई आश्रीने कि आप उनसे पहले जाना चाहते हैं बिलकुल मुंडो मेरी ननी बच्ची है बढ़कियो परिवार हाई जाकू सेलमा और बेबी माईलो मेरा पसंदीदा परिवार कैसा है भूका तुम बच्चे कैसे हूँ हम बहुत अच्छा कर रहे हैं हम एक बहुत पूड़ा मिशन पर है एक इंपोर्टेंट मैं भी बहुत प्यारी हूँ है ना हाँ तुम बहुत प्यारी हो तो इस मिशन के बारे में हमी भी बताओ ये बहुत जरूरी है शायद हम तुम्हे मदद कर सके क्या आपको लगता है हमारे पास टाइम है मैं नहीं चाहते कि आप सभी तासे उगाए फॉन मिस करें दोस्त की दोस्ता रौन उन्हें ज्यादा परेशानी हो रही है करीमारे हमने बंदा है कि उसका बेटा कोना मुझे कोना पर बहुत क्रश है वह बहुत प्यारा है माहिलो सच में सेल्मा मुझे याद दिलाना जब कोना बाहर है तो उससे मुझे बात करनी है तो मैं ये कह रही थी कि ओ और कुना लंबे परवत पर जादर पन्ना डूड़ने गए हैं ओ क्या वो यह किच्छा करने जा रहे हैं आप उन्हें जानते हैं बेशक किटो हमें सभी ब्रेकियों सूरस जानते हैं जुरासिक ग्रह की रहसियों का कोणार ओकी शांती की कामना करने जा रहे और सभी के लिए प्यार यह बहुत अच्छा है है ना यहां निश्चित रूप से ध्यान रखना चाहिए स्नाल और टायरन जैसे बदमाश का ये ये बहुत अच्छा विचार है जायद उसके बाद मैं वहां जाओंगा और कुछ और कामना करें स्वाधिष्ट फर्म तया कि कभी-कभी खाने के अलाबा और भी कुछ तोचो अरे रही दाहिनों को खाना होगा अश्चार फ्येसा ही करता क्टा है क्या आपको लगता है कि आप हमारी मदद कर सकते हैं तूम क्या चाहतें हो आपके पास जाता retro में एक बहुत लंबी गर्दन है कि आप जाण सकत है और साही जिशा बता सकते हैं बशक हम कर सकते हैं देखते हैं हुआ हाँ को ना और कि निश्चित रूप से तुम्हारे सामने हैं लेकिन स्नाल और टायरॉन तुम्हारे पीछे तेजी से आ रहे हैं आरे नहीं वो कैसे जान सकते हैं कोशिश करेंगे अपको कुछ ज्यादा समय में इस अब बहुत बड़ी मदद कर रहे हैं हाँ, बिल्कुर सही, ओ, और माय लो, हाँ, हम तुम्हारे बारे में कोना को ज़रूर बताएंगी, मेरे लिए मिशन, मेरे लिए मिशन, बच्चों जल्दी करो, स्नाल और टायरॉन, उम्मीद से कहीं ज्यादा करीब है, अब ब्राचियो सौरस परिवार की बज़स है, मॉली और मेवल को कुछ समय मिल गया है, इसी दर्मिया, कोना और रोकी, लंबा परवत और विशाल जादू के पन्ने के करीब, बहुत करीब आते जा रहे हैं, अरे यार, इसमें तो काफी ज़्यादा समय लग रहा है, कड़ी मेहनत के बिना कोई बड़ा इनाम नहीं मिलता, हाला शायद वो कौन है, क्या वो एक और टी रेक्स है, हमें चिंता करनी होगी वो फैंग है, स्नावल्स का चुचेरा भाई, वो अभी अभी स्चोने साइट से यहाँ है, जुरा सिक्रा के भी प्रिदिशा से तो क्या हमें चिंता नहीं करनी चाहिए? नहीं, फैंग अच्छा है और नदी की तरह शान्त है मुझे वो बहुत डरावना लग रहा है ओकी मेरा विश्वास करो फीक है, मेरी यार, तुम दो लोग कैसे हो दोस्तों बताओ बहुत अच्छे हैं फैंग, ये मेरा सबसे अच्छा दोस्त कोना है कोना, फैंग से मिलो, जुरासिक रह केवल शाका हारी टी रेक्स आप कैसे हो कोना, ये सच में अच्छा नाम है मुझे ये नाम बहुत पसंद आया आप से मिलकर खुशी हुई फैंग, तो आप शाका हारी है सही का, मांस तो कल खाया था पर मैंने अभी फैसला किया है कि एक दिन मैं ऐसा फैंग मैं बनूँगा जो तुम्हें चाहिए वाँ एक बार मैंने खाया और मुझे पसंद आया पीछे बुड़ कर देखा, तो तुम बताया हम निश्चेत रुप से करते हैं वैसे भी सबजी खाना स्वस्त और खुश रहने के रिए बहुत अच्छा होता है ठीक है यार, अब से मैं शाका हारी क्या आप अपने ने जुरासिक रैपर घर का आनद ले रहे हैं फैंग आई यार, मैं खुदाई करता यहां चार और बहुत हर्याली है तुम जानती हो कि मैं देख भाल अच्छा से करता मैंने सुदा है कुछ नए फ़न अभी अभी अंकुरित हुए है मुझे उनको खाने की जरूरत है जल्दी तीज तो क्या हम भी ये खा सकते हैं आ यार, आपको भी खाना मिले मेरे भाल चलो आगे बढ़ते हैं कोना हम लगभग टॉल माउंटेट पर हैं चलो क्राकिंग करते हैं ओके, और आप हमें बता सकते हैं कि रुद्बाग क्या है जुरैसिक ग्रह पर अब गर्म जोशी का माहौल है अच्छी खबर ये है कि ओकी और कोना लंबे परवत के विशाल पनने के करीब जा रहे हैं और ये भी एक अच्छी बात है कि मेबल और मॉली उनसे बहुत पीछे नहीं है लेकिन बुरी खबर ये है कि स्नाल और टाइरॉन भी उनका तेजी से पीछा कर रहे हैं अरे, यार क्यों, क्या हो गया स्नाल आगे, ये वो है, सब ब्रैचियो परिवार के लोग है मुझे लगता है कि वो अच्छे है क्या ओ, मेरा मतलब है ओ, यार, ब्रैचियो परिवार के बारे में सब ही जानते हैं मैंने यही सोचा था बाल-बाल बचा स्नाल टायरान आज आप दोनों कैसे हो हम व्यस्त हैं ढाकू एक दरफ खड़े हो जाओ हाई ढाकू ओ हम अच्छे हैं कैसे हैं मेरा मतलब एक दरफ खड़े हो जाओ ढाकू हम व्यस्त हैं और तुम दोनों अपने बरता उपर ध्यान दो हाँ मैडम ओ हाँ, ठीक है, हम ठीक है, क्या आब आप एक तरफ खड़े हो सकते हैं? तम देनों कहां जा रहे हो? आप लोगों को क्या परवा है, आप लोग तो ना समझे तुम कुछ कह रहे थे, स्नाल हम अपने कुछ दोस्तों की तलाश कर रहे हैं किस लिए? जादू के बारे में कुछ पत्थर या कुछ और, मतलब कुछ ऐसा है हाश टाइरोन ओ-ओ, आप किसी जादू ये पत्थर के बारे में बात कर रहे हैं? आपने इसके बारे में सुना रहे हैं? किसी ने सुना है, मोर कहें के? तुम कौन सी इच्छा मांगने का प्लाइन कर रहे हो स्नार्ड नहीं सर मैं बस इसे अपने लिए देखना चाहता था मैं एक लिजेंट हंटर की रूप में एक नया काम शुरू कर रहा हूं और मुझे लगा ये एक अच्छी जगह है क्या सच में ये बहुत अच्छा है सनार्ड ज्मारा साथिय बन सकता हूं थी मैं बहुत बड़िया साथिय हूं मुझे छीज़ों को लात बारना पसंथ है हच टैरोन सु सॉर्य आ अब भी तुम्हारा साथिय बनूगा अगर तुम चाहते होतого Islam एक एक्स्प्लोरर बनना चाहते हो हाँ जो एक रेगुलर प्रेस्टॉलिक अप्लाइशन बोन है उनके मुख्य पात्रें स्टीवन स्टेगो सौर के एडवेंचर फिल्मू का जब तुम बड़ी हो जाओगी तो मैं तुम्हें दिखाऊंगा आप दोगे मेरी मिशन मेरी मिश ठीक है यहां बहुत ही अच्छी बात्चीत हो रही है लेकिन अभी हमें जाना है पर तुम गलत दिखा में जा रहे हो क्यों सच में मैं सिर्फ यह देख रहा था कि आपको कितना पता है वैसे कि किस दिखा में था क्योंकि आप लोग जानते हैं राचियों सारस परिवार लेकिन मुझे लगा हम सही जा रहे हैं हश टायरॉन तो हाँ हम सही थे सामने वाले रास्ते से जा रहे हैं सामने वाले रास्ते से बस तो बहुत स्मार्ट हो स्नार हाँ अब जब आपने द्रिश देख लिया है तो आपको मुलना चाहिए और अधिक सीधा रास्ता अपना है आपके बाईयों, वो आपको रात होने से पहले वहाँ पहुचा देगा ये अच्छा रहेगा चुरह से ग्रहम राप रात को भटकना नहीं चाहोगे सही कहना नहीं मैम, लेट्स को टायरोन ब्राचियों सनाल और टायरोन को गलत दिशा में मोडने में कामियाब होए लेकिन इसी बात की संभावना ज्यादा है कि वो लंबे समय तक जादूई पनने के निशान से दूर नहीं रहेंगे कुछ तो सही नहीं लग रहा है टायरोन क्या सही नहीं लग रहा ये दिशा, मुझे लग नहीं रहा कि हम सही दिशा पर जा रहे है अरे, देखो सनाल, वहाँ पर डिनोस का एक जुंड है तुम्हारे चचेरे भाई फैंक के साथ क्या उनमें से कोई भी हमें टॉल माउंटेन जाने का सही रास्ता पता सकता है हे, मुझे पता है चलो, वहाँ उन लोगों से पूछते हैं कि टॉल माउंटेन जाने का सही रास्ता क्या है मैं अपने चचेरे भाई से भी पूछ सकता हूँ आगे किस दिशा में जाना है, ये पूछने के लिए स्नाल और टायरॉन घाटी की ओर बढ़ते हैं, क्या उनकी कोई मदद करेगा, देखते हैं अरे फैंग, हैलो फैंग, हैलो दोस्त, तुम्हें पता है, क्या पकरायए चेचेचिरे भाई? Just chilling my villain आप बिलनिया क्या कर रहे हैं हम नम्icie परवत की जादवी पन्ने की तलाश कर रहे हैं मैं आपको बता दूऊं आप गलत रास्टे पर जा रहे हैं मैं ये जानता था हाँ यार मैं बस रास्ते में इसके पास से गुसरे तुमने उसे देखा हाँ यार, मैं हर तरह के दिवाने देखता हूँ, चमकती रोशनी भाई, एक पतंगे की तरह, एक लौ की तरह? क्या तुमने कोई इच्छा की? कोई ज़रूरत नहीं भाई, मुझे वो सब कुछ मिला जो चाहिए, डेर सारी सबजिया, अच्छे दोस्त और एक PMA ये PMA क्या है? Positive Mental Attitude भाई ठीक है, तो सबसे तेज तरीका क्या है? उस परवत तक जाने का क्या मैं तुम्हें ट्रिपल दी और सफ कह सकता हूँ, क्या कहते हो? कैसा लगेगा ट्रिपल दी और स्टाफ? फोकस फैंग, हमें किस तरफ जाना चाहिए? जैसे ही मुढ़ोगे सीधे चले जाना, ये एक शॉर्ट कट की तरह आप जल्दी वहाँ पर पहुँच जाएगे समझ गया, आओ टाइरॉन ध्यान रखना फैंग, तुम चाहो तो मुझे ट्रिपल डी बुला सकते हो हाँ भाई हमारे तीनों दोस लंबे परवत तक जादूई पणने की और अपनी इच्छा प्रकट करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं आश्चर जनक रूप से ये एक रेस की तरह हो गया है तो आईए देखते हैं, वहाँ पहले कौन पहुँचेगा क्या ये कोन और ओकी होंगे, या फिर मेबल और मॉली या फिर शायद ऐसा भी हो सकता है कि वहाँ सनाल और टाइरॉन सबसे पहले पहुँचे ये सफर बहुत रोमांचक होने वाला है ओ, लगता है कोई आ रहा है ऐसा लग रहा है जैसे, अरे नहीं, ये सनाल और टाइरॉन है क्या इसका मतलब जुरासिक ग्रह पर शांती, प्रीम और अमन का अंध होगा? देखो टाइरॉन, हमने कर लिया हमने विशाल परवत की जादोई पन्नों को खोज लिया ये मेरा है, मेरा है, सब मेरा है, सब कुछ मेरा है या, ये निश्यत है कि यहाँ अंधेरा है, अंधेरे से मुझे डर लगता है डरॉन, इस में से सिनैप करो, हम यहाँ सबसे पहले हैं हमने कुना, ओकी, मेबल और मॉली को हराया और उसके उपर अब हमें एक इक्षा मिलती है क्या तुम मशाल की इक्षा कर सकते हो या फिर कुछ मौम्मतियां चलो देखते हैं, मैं क्या इक्षा मांग सकता हूँ मेरे पास पहले से ही नियू डाइनोज ओन दा रॉक का रिकॉर्ड से तुम्हें बॉइ बेंड पसंद है क्या इसमें कुछ कड़बर है बिलकुल नहीं, वो रॉक करते हैं, वो अदबुत हैं ओ, क्रिपया मुझे मत मारो हश तैरोन, क्या मांगू मैं, क्या मांगू मैं चुकि हम हमेशा मौली और मेबल का पीछा करते हैं जो ना उन्हें पकड़ पाने की शमता मांगे मुझे पता है, चुकि हम हमेशा पीछा कर रहे हैं मौली और मेबल के आसपास तो उन्हें पकड़ने की शमता मेरे अंदर क्यों नहीं है तुम बहुत स्मार्ट हो स्ना मुझे पता है है ना, ठीक है मैं चाहता हूँ के तुम कुछ नहीं चाह सकते बुली कहीं के हाँ, बुरे लोग कभी नहीं जीतते तो फिर से तुम दोनों आ गए हाँ, फिर से तुम दोनों आ गए हश टारोन, बस इतना ही, मेरे पास है हम बात में पत्थर के लिए वापस आएंगे चलो पहले उन्हें ले आओ तीथा, बिल्कुल ही असली कभी-कभी थोड़ा सा विश्वास सफलता और असफलता के बीच का अंतर पार कर सकता है हाँ, यहीं सही है क्या तुम अपनी इच्छा मागने के लिए तयार हो, मॉली? मुझे लगता है कि मैं हूँ और इस बीच अचानक हम ये किस दुनिया में आ गए? वह, हम कहां है? मुझे नहीं पता, हम उन दो बच्चों का पीछा कर रहे थे और अगले ही बल हम यहाँ थे यहाँ कहां है? हम आग के भूमी में है चुरासिक रह के दूसरी और तुम कैसे जानते हो? क्योंकि मैं यहीं बला बढ़ा हूँ क्या तुम्हें लगता है कि जब हम कोना और ओकी का पीछा कर रहे थे तब मेबल और मॉली ने जादूई पन्ने के पास महोच कर एक्षा प्रकट की? ओ मुझे पता है जानते हो और क्या पता है मुझे? मुझे एक बात पता चली है कि हमें वहाँ जाने तक बहुत लंबा समय लगने बाला है और तब हम पाई पाई का हिसाब लेंगे हाँ तुम उन्हें बताओगे स्नार्ड लेकिन यहां कोई नहीं है मुझे बताने के लिए हाँ जो भी तुम ने कहा हश टायरॉन और इसी दर्मिया जुरासिक ग्रव के बिल्कुल दूसरे जोर पर यार सबसे अजीब बात अभी हुई क्या स्नार्ड और तारन अच्छे हो गे क्या तुम चाथे थे कि वो गाइब हो जाय क्योंकि इसा ही हुआ है वह ठीक हावा में यहह बहुत अजीब है काश हम सब यहाए रह पाते शांति और प्रेम के साथ है न मुझे आशा है कि स्नौल और चॉरन ठीक हैं वो कहें भी हो ओ क्या तु मुझसे मजाग कर रहे हो मुझसे कुछ पूछा भी नहीं कोई विश नहीं कुछ भी नहीं पूछा क्यूँ हाँ मुझे लगता है कि आपको इस विकार करना पड़ता है कि आप किसी को बदल नहीं सकते आपको बस खुशी से जिने का एक तरीकर ढूरना चाहिए अगर इतनी खुशी की बात है तो क्यूँ ना हम शांती से दूसरों के स्वादिष्ट ने पन देखते हुए और खाते हुए पूरा वक्त बिताए बताओ ठीक है और वैसे भी मेरा गैस टैंक खाली है और इसके साथ ही जुरैसिक रपर फिर एक बार शांती स्थाफित होती है लेकिन उदास मत हो यह डीनो रिफिक के और बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं हम जल्द ही मिलेंगे हम जल्द है हम जल्द है झाल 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 झाल